मचलियों को पालना उन्हें दाना डालना समुद्र किनारे मचलियों को निहारना किसे पसंद नहीं होगा लेकिन कि आप जाते हैं समुद्र किनारे मचलियों को निहारना आपके लिए भारी भी बढ़ सकता है और यहां तक कि आपकी मौत का कारण भी बन सकता है हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि समुद्र में एक ऐसी मचली पाई जाती है जिसको छू लेने भर से आप मौत को दावत दे सकते हैं हम बात कर रहे हैं दुनिया की सबसे जहरीली मचली स्टोन फिश की जो समुद्र में मकर रेखा के आसपास पाई जाती है इस मचली का जहर इतना खतरनाक होता है कि तुरंत ही इंसान की जान ले सकता है ये पथर जैसी होती है इसलिए ये आसानी से नजर नहीं आ पाती और व्यक्ति अंजाने में इसके संपर्प में आ जाता है बताया जाता है कि स्टोन फिश अपने उपर पढ़ने वाले वजन की जितना जहर उगलती है जो किसी की भी मौत का कारण बच सकता है अपने उपर वजन पढ़ने के बाद मचली 0.5 सेकंड की रफ्तार से जहर उगलती है जो किसी को भी नुकसान पहुचा सकता है इस मचली का जहर इतना तेज है कि कहा जाता है कि एक बूद अगर किसी शहर के पानी में मिला दी जाए तो पुरा शहर तबाह हो सकता है अगर कोई इनसान इस मचली के संपर्क में आ जाए तो या तो संपर्क में आया हुआ हिस्सा काटना पड़ सकता है या फिर जादा लापरवाही के चलते द्यक्ति की जान भी जा सकती है दुनिया में कई अजीबों गरीब जीब है और स्टोन फिश भी उनहीं में से एक है सभी वंचलियों के शरीर कोमल होता है लेकिन ये उसके उलट बिलकुल कठोर है और पत्थर जैसे शरीर की होती है जिसे पहचान पाना मुश्किल होता है और साथ ही साथ अपनी अंदर इतना जहलिये घूमती है कि किसी को भी अपना शिकार बना सकती है और किसी का भी जीवन कुछ सेकेंड में खत्म कर सकती है